स्टूडेंट, BOLOGY की इस क्लास में हम पढ़ने वाले हैं कुछ स्पेशल फिजियोलॉजिकल एडेप्टेशन पढ़ेंगे, यानी कुछ विशेष कार्यकीय अनुकूलन के उदाहरण पढ़ने वाले हैं। तो जिसमें महत्वपूर्ण उदाहरण है एक तुंगता बीमारी। देखिए, जिसको ऊंचाई की बीमारी भी कहते हैं कि जब हम किसी ऊंचे या ऊंचाई वाले इलाके में जाते हैं, हाई एल्टीट्यूड रीजन में जाते हैं, तो वहाँ पर हमें एक बीमारी हो जाती है और उस बीमारी के क्या लक्षण होते हैं और धीरे धीरे वो अपने आप किस तरह से ठीक हो जाती है, तो वो अपन इसमें पढ़ेंगे। तो वो बीमारी है तुंगता बीमारी, या जिसको ऊंचाई की बीमारी भी कहते हैं, या mountain sickness भी उसको बोलते हैं। माउंटेन mountain sickness, sickness भी इसको बोलेंगे, या Altitude sickness भी इसको बोल देंगे, दोनों ही इसको हम कहते हैं। तो ऊंचाई पर जाने पर हम देखते हैं कि हमारा दम घुटने लगता है, सांस में दिक्कत आती है, सर दुखने लगता है, जी मिचलाने लगता है, तो हृदय की धड़कन बढ़ने लगती है। तो ये लक्षण इस बीमारी के हैं, तुंगता बीमारी के। और उसका एक ही कारण है कि जैसे जैसे अपन ऊंचाई पर जाते हैं, ऊंचाई पर जाते हैं, वायु दाब, जो वायु दाब होता है वो कम होने लगता है। तो इसी से ये सारी स्थिति पैदा होती है। तो देखिए, किसी मैदानी क्षेत्र में रहने वाले व्यक्ति, जो मैदानी क्षेत्र में रहते हैं, ऊंचाई में नहीं रह रहे, वो पहाड़ों में अधिक ऊंचाई यानी उच्च तुंगता वाले क्षेत्र में जाते हैं। नॉर्मल ऊंचाई से तो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन बहुत अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्रों में जाते हैं तो उन्हें तुंगता बीमारी का अनुभव होता है। जैसे अगर 3500 मीटर से अधिक ऊंचाई वाले अगर क्षेत्र जैसे मनाली है, उस मनाली के दर्रे या उसके पास जो दर्रा है ना, रोहतांग दर्रा, या तिब्बत के पठारों में या मानसरोवर जाते हैं तो उनकी ऊंचाई बहुत ज़्यादा है, तो वहाँ पर जाने पर तुंगता बीमारी के लक्षण प्रकट होते हैं। तो अधिक ऊंचाई पर जाएंगे तो कौन सी बीमारी होने वाली है, तुंगता बीमारी। अब इसके प्रमुख लक्षण क्या है, देखिए तुंगता बीमारी के प्रमुख लक्षण क्या है। तो ये बीमारी हो रही है अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्रों में जाने से, तो मिचली आती है, जी मिचलाता है, थकान महसूस होने लगती है, सिर दर्द होने लगता है, चक्कर आते हैं, उल्टी भी आ सकती है, या हृदय स्पंदन में वृद्धि यानी हार्ट बीट बढ़ जाती है। अब जरूरी नहीं है कि हर व्यक्ति में ये सारे लक्षण प्रकट हो, या कुछ में ये सारे लक्षण प्रकट हो जाते हैं, कुछ में इनमें से कुछ लक्षण प्रकट होते हैं।
तो ये प्रमुख लक्षण हो सकते हैं तुंगता बीमारी के। अब इसका कारण क्या है, देखिए ये इंपॉर्टेंट बात है, कारण। तो कारण क्या है कि उच्च तुंगता वाले क्षेत्रों में यानी उच्च ऊंचाई वाले क्षेत्रों में वायुमंडलीय जो दाब होता है वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है, और इसी से ये सारे लक्षण प्रकट होते हैं। जिससे ऐसे क्षेत्रों में अब वायुदाब कम है तो हमारे फेफड़े किस तरह से ऑक्सीजन खींचेंगे, कितनी मात्रा में खींचेंगे, तो पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं मिलेगी और ये लक्षण प्रकट होंगे। तो जिससे ऐसे क्षेत्रों के वायुमंडल में यानी ऊंचाई वाले क्षेत्रों के वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा कम होती है, वायुदाब भी कम होगा तो ऑक्सीजन भी कम होगी, जिसके कारण शरीर को पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन नहीं मिलती है और तुंगता बीमारी के लक्षण प्रकट होने लगते हैं। तो इसका कारण ऑक्सीजन की कमी होना है। तो ऐसी स्थिति में रहने रहने के कुछ दिनों बाद देखिए, अब ऐसी स्थिति में अगर कई दिनों तक रहा जाए तो फिर धीरे धीरे शरीर उसका शरीर जो है वो उसको अनुकूलित करने का प्रयास करता है, जिसको हम अपन पर्यानुकूलित कहते हैं, इस पर्यावरण के प्रति अनुकूलन करना कहते हैं। तो ऐसी स्थिति में रहने के कुछ दिनों बाद ही देखिए मानव शरीर अपने आप को पर्यानुकूलित कर लेता है। तो वो अपने आप को पर्यानुकूलित कैसे करेगा? मानव शरीर वायुमंडल में ऑक्सीजन कम उपलब्ध होने पर क्या करेगा, आरबीसी का उत्पादन बढ़ा देगा। क्योंकि शरीर को तो ये लगता है कि अब शरीर को ये पता नहीं, ये नहीं है कि वायुदाब कम हो गया है, तो शरीर को तो ये है कि अंदर ऑक्सीजन कम आ रही है, तो वो ये सोचता है कि आरबीसी कम है, तो शरीर आरबीसी का उत्पादन बढ़ाएगा। इसी इसी तरह से एचबी की जो बंधनकारी क्षमता है वो कम कर देगा, उसको घटाकर यानी घटा देगा। तो जितना भी एचबी होगा वो थोड़ा, जितने भी उसको ऑक्सीजन मिलेगी उसको वो ले आएगा, यानी जितने भी मिलेगी तो उसके बंधनकारी जो क्षमता है वो घट जाएगी। और श्वसन दर को बढ़ाकर यानी सांस की जो दर है, रेस्पिरेटरी रेट, वो बढ़ेगी, जल्दी जल्दी सांस आना शुरू हो जाएगा। तो ये सारे जो गुण विकसित हो रहे हैं ये पर्यानुकूलन है, उसी तुंगता बीमारी से शरीर को अनुकूलित करने का गुण धीरे धीरे विकसित हो रहे हैं। यानी आरबीसी बढ़ जाएगी, एचबी की बंधनकारी क्षमता घट जाएगी, ताकि बंधनकारी क्षमता, क्योंकि हम जानते हैं कि जैसे एक एचबी है वो ऑक्सीजन के चार परमाणुओं को लेके आता है, तो यहाँ पर इसकी बंधनकारी क्षमता है वो चार परमाणुओं से कम हो जाएगी, तो एक दो भी मिलेगा तो ये लेके आ जाएगा, उसको एचबी शरीर में ट्रांसफर कर देगा। तो यहाँ पर एक प्रश्न बन जाता है कि हिमालय के ऊंचे क्षेत्रों में रहने वाली अनेक जनजातियों के लोगों में मैदानी इलाकों में रहने वाले लोगों की तुलना में आरबीसी की संख्या या एचबी की मात्रा ज़्यादा होती है। तो आरबीसी बढ़ेगी तो ज़ाहिर सी बात है एचबी भी बढ़ने वाला है। तो ये प्रश्न ये कर रहा है कि जो हिमालय के ऊँचे क्षेत्रों में जो जनजातियाँ रहती है और जो मैदानी क्षेत्रों में लोग रहते हैं, तो उन जनजातीय लोगों के शरीर में हमेशा आरबीसी और एचबी की मात्रा ज़्यादा मिलती है। तो उसका कारण यही है, तुंगता बीमारी के कारण उनका शरीर है वो अनुकूलित हो गया है और अनुकूलन के कारण ही उन, उनके अंदर आरबीसी की संख्या और एचबी की मात्रा ज़्यादा पाई जाती है। इसके बाद में कुछ, कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य और पढ़ लेते हैं कि ये भी इम्पोर्टेंट है, इसमें से कोई प्रश्न पूछे कि मानव शरीर का तापमान सैंतीस डिग्री है, लेकिन ऐसे सूक्ष्म जीव आर्किबैक्टीरिया भी है जो तप्त झरनों यानी गर्म झरनों या गहरे समुंदर में के जो उष्ण जल निकास होते हैं उनमें सौ डिग्री से भी ज़्यादा टेम्परेचर होता है, उसमें भी ये पाए जाते हैं। अनेक मछलियाँ जो शून्य तापमान से भी कम तापमान वाले जो दक्षिणी ध्रुवीय जल है उसमें खूब पनपती है, जहाँ का शून्य का से नीचे रहता है टेम्परेचर। वे अपने शरीर को तरल, अपने शरीर में जो तरल है उसको जमने से बचा कर देखिए जिंदा रहती है। तो जब जीरो डिग्री उससे नीचे का टेम्परेचर है तो शरीर का पानी भी जम जाना चाहिए, लेकिन वो जीव क्या करते हैं, अपनी जैविक क्रियाओं के कारण लगातार ऊर्जा का फॉर्मेशन करके अपने शरीर के जो तरल होता है उसको जमने से बचा लेते हैं और जिंदा रहते हैं। इस प्रकार के इसी प्रकार के विशिष्ट क्षेत्रों में रहने वाले जीवों के शरीर में पाई जाने वाली जैव रासायनिक क्रियाओं और एंजाइमों की मदद से वे अपने आप को सक्षम बनाते हैं। तो देखिए, तो उनके जो इतने प्रतिकूल परिस्थितियों में जो जीव रहते हैं तो वो अपने शरीर में एक स्पेशल जैव रासायनिक क्रियाएँ करते हैं, उनमें स्पेशल एंजाइम होते हैं, तो उनकी वो मदद से अपने आप को जिंदा रखते हैं। इसी प्रकार अनेक समुद्री अकशेरुकी और मछलियाँ महासागर में बहुत गहराई तक पाई जाती है। देखिए, जहाँ का दाब है वो सामान्य वायुमंडलीय दाब से सौ गुना अधिक होता है। अब इतने ज़्यादा दाब को वो कैसे सहन कर सकती है? तो ऐसे जीव इतने अधिक दाब पर भी निवास करते हैं, यानी उस, उसको भी सहन कर लेते हैं, तो उनमें भी दाब सहन करने की क्षमता होती है। तो इस तरह से वो अपने शरीर के अंदर गुण विकसित कर लेते हैं। इनमें से भी विशिष्ट प्रकार के जैव रासायनिक अनुकूलन पाए जाते हैं।
कुछ व्यवहारिक अनुकूलन की बात और कर लेते हैं अपन, कि व्यवहारिक अनुकूलन अनेक जीवों में अपने पर्यावरण में होने वाले परिवर्तनों का सामना करने के लिए व्यवहारिक अनुकूलन या अनुक्रियाएं पाई जाती है। जैसे मरुस्थलीय छिपकलियां हैं, वो व्यवहारिक अनुकूलन की मदद से अपने शरीर के तापमान को काफी स्थिर बनाए रखती है। इसी तरह से शरीर का तापमान कम होने पर वो धूप सेक कर उष्मा अवशोषित करती है, देखिए, और जब वातावरण का तापमान बढ़ने लगता है तो वो छाया में चली जाती है। तो प्रवास कर रही है, जब जैसे मरुस्थलीय छिपकलियां हैं तो तापमान बढ़ गया तो ठंडे क्षेत्र में या छाया में चली गई, तापमान कम हो गया तो धूप में वहां पर रहेगी और धूप सेक कर उसमें उष्मा अवशोषित कर लेगी। तो ये एक तरह का व्यवहारिक अनुकूलन हुआ। ये देखिए किस तरह का अनुकूलन हुआ, एक व्यवहारिक अनुकूलन हुआ ये। कुछ ही जातियों में भूमि में से ऊपर की उष्मा से बचने के लिए मिट्टी में बिल खोदने की क्षमता होती है। देखिए तो बहुत सारे अपन जानवर देखते हैं कि बिल बना के रहते हैं, तो वो भी गर्मी से बचने के लिए अपने आप को बचाने के लिए इस तरह के गुण या इस तरह की क्षमता अर्जित कर लेते हैं और बिल खोदने की क्षमता से होने के कारण वो जिंदा रहते हैं। तो ये था व्यवहारिक अनुकूलन के कुछ और स्पेशल उदाहरण। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके अगले टॉपिक की चर्चा करेंगे। तो विद्यार्थियों को मैं बताना दे, बता देता हूँ कि हम जल्दी ही इस चैप्टर को पूरा करेंगे और फिर जो अंतिम चैप्टर है सोलह चैप्टर उसको भी पूरा करने वाले हैं। Thank you. चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और लगातार अपने चैनल को देखते रहें, अपने नोट्स बनाते रहें और खूब पढ़ाई करते रहें। Thank you.